नमस्कार दोस्तों, मैं Arvind Kumar vaishnav। हम पढ़ेंगे आज राज्य की व्यवस्थापिका या विधायिका। राज्य की व्यवस्थापिका या विधायिका, जैसे हमने केंद्र में पढ़ी थी संसद, उसी प्रकार राज्य में क्या होती है? विधानमंडल। मैंने कहा था पॉलिटिकल आप कंपेरिजन पढ़ो तब आप पढ़ने में कोई समस्या नहीं आएगी। हम बात करेंगे विधानमंडल अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह। तो राज्य की व्यवस्थापिका या विधायिका, पहले बात करेंगे विधानमंडल अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह। कुछ किताबों में आपको लिखा हुआ मिलेगा अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से दो सौ तेरह। दो सौ तेरह अनुच्छेद क्या है कि राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति, जबकि एक सौ तेईस में क्या है, राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी करने की शक्ति है। तो कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी मेरे हिसाब से, ठीक है। तो विधानमंडल अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह, ओके। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ विधानमंडल की संरचना। अगर आपसे प्रश्न पूछ ले विधानमंडल की संरचना का उल्लेख किस अनुच्छेद में, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ। अब केंद्र में हमने क्या पढ़ा था, संसद। संसद में तीन चीजों से मिलकर बनती है, एक तो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। उसी प्रकार राज्य में चलेगा विधानमंडल की संरचना तीन चीजों से, राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद। राज्यपाल वहां पे राष्ट्रपति था, यहाँ पे राज्यपाल, वहां पे लोकसभा, यहाँ पे विधानसभा, और वहां पे राज्यसभा मतलब यहाँ पे विधान परिषद। तो विधानमंडल तीन चीजों से मिलकर बनता है, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। क्लियर है? तो अनुच्छेद एक सौ अड़सठ विधानमंडल की संरचना, विधानसभा प्लस विधान परिषद प्लस राज्यपाल, विधानसभा प्लस विधान परिषद प्लस राज्यपाल। ओके, विधानसभा कितने राज्यों में? तो अट्ठाईस राज्यों में है और तीन केंद्र शासित प्रदेशों में। ध्यान रखना, तीन केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से? पहला जो दिल्ली, दूसरा पुडुचेरी और तीसरा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर पहले राज्य था, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में उसको केंद्र शासित प्रदेश में बांट दिया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को। तो लद्दाख, लद्दाख में तो नहीं है विधानसभा, जम्मू कश्मीर में है विधानसभा, ठीक है। और विधान परिषद को हटा दिया गया वहां से, ठीक है। तो विधानसभा अट्ठाईस राज्यों, तीन केंद्र शासित प्रदेशों में। तीन केंद्र शासित प्रदेश कौन से? यूनियन टेरिटरी। केंद्र शासित प्रदेश क्या बोलते हैं? यूनियन टेरिटरी। कौन कौन से? दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर के अंदर है विधानसभा, ठीक है। विधान परिषद कितने राज्यों में? छह राज्यों में। अगर आपसे सीधा प्रश्न बहुत बार पूछ लेते हैं कि निम्न में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है, तो कैसे याद करोगे? कुंबा प्लस तेलंगाना, कुंबा प्लस तेलंगाना, कुंबा प्लस तेलंगाना, कुंबा प्लस तेलंगाना, कुंबा प्लस तेलंगाना। विधान परिषद छह राज्यों में है, कैसे याद करोगे? कुंबा प्लस तेलंगाना, कुंबा प्लस तेलंगाना, कुंबा प्लस तेलंगाना के कुंबा प्लस तेलंगाना। कैसे? कर्नाटक पचहत्तर सीटें विधान परिषद की, यू से यूपी सौ सीटें, एम से एमपी मत करना महाराष्ट्र, एम से महाराष्ट्र अठहत्तर सीटें, बी से बिहार पचहत्तर सीटें, एस से आंध्र प्रदेश पचास सीटें और तेलंगाना में चालीस सीटें। तो कैसे याद करोगे? विधान परिषद छह राज्यों में कुंबा प्लस तेलंगाना। कैसे? कर्नाटक पचहत्तर सीटें, यू से यूपी सौ सीटें, एम से महाराष्ट्र अठहत्तर सीटें, बी से बिहार पचहत्तर सीटें, एस से आंध्र प्रदेश पचास सीटें और तेलंगाना में चालीस सीटें और राज्यपाल प्लस, ठीक है। राज्यपाल मैंने पूरा बता रखा आपको, पढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ विधानमंडल की संरचना पूरी होगी, ठीक है। फिर अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर विधान परिषद का निर्माण एवं अंत। अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर विधान परिषद का निर्माण एवं अंत। विधान परिषद, विधान परिषद छह राज्यों में है, तो विधान परिषद का निर्माण कैसे होता है और उसका अंत कैसे होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर विधान परिषद का निर्माण एवं अंत। विधान परिषद ऐसा सदन है जिसका निर्माण भी हो सकता है एवं उसे समाप्त भी कर सकते हैं, लेकिन भंग नहीं कर सकते हैं। ध्यान सुना मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूं कि विधान परिषद ऐसा सदन है जिसका निर्माण भी हो सकता है, उसे समाप्त कर सकते हैं, उसे खत्म कर सकते हैं, लेकिन उसे भंग नहीं कर सकते हैं। अगर आपसे प्रश्न पूछ ले ऐसा कौन सा सदन है जिसे भंग नहीं कर सकते हैं? तो कौन सा होगा? विधान परिषद। समाप्त कर सकते हैं, इसका निर्माण कर सकते हैं, लेकिन इसे भंग नहीं कर सकते विधान परिषद को, जो कि उच्च सदन होगा। जैसे केंद्र में राज्यसभा, उसी प्रकार यहाँ पे विधान परिषद होगा। ठीक है, तुलनात्मक रूप में आपको याद करना। ओके, विधान परिषद का निर्माण और समापन कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, राज्यपाल करता है, विधानसभा करती है, राज्यसभा करती है, कौन करता है? तो कौन करती है? संसद करती है। संसद। बहुत अच्छा प्रश्न है कि विधान परिषद का निर्माण और समापन कौन करता है? विधान परिषद का निर्माण कौन कर सकता है, उसे समाप्त कौन कर सकता है? तो संसद। संसद में कौन आ जाएगा? लोकसभा, राज्यसभा प्लस राष्ट्रपति। ओके, तो संसद कर सकती है। संसद यह कार्य अपने किस बहुमत से करेगी? तो साधारण बहुमत से करती है। संसद ये कार्य साधारण बहुमत से करती है। प्रश्न आपसे पूछ ले कि विधान परिषद का निर्माण संसद किस बहुमत से करती है? साधारण बहुमत, विशेष बहुमत, साधारण बहुमत प्लस आधे राज्यों का समर्थन, इनमें से कोई नहीं। तो क्या करोगे? साधारण बहुमत से संसद विधान परिषद का निर्माण करती है। इस प्रक्रिया को संविधान संशोधन माना जाएगा नहीं? इस प्रक्रिया को संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। मैं रिपीट करता हूं, विधान परिषद का निर्माण और अंत कौन कर सकती है? संसद। संसद ये कार्य अपने साधारण बहुमत से करेगी और इसे संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। ओके, ठीक है। कब करेगी संसद? क्या अपने मन से कर देती संसद? नहीं, संसद विधान परिषद का निर्माण तभी करेगी जब संबंधित राज्य, जो राज्य है जिस राज्य के लिए बात करें, संबंधित राज्य की विधानसभा अपने विशेष बहुमत से ऐसा प्रस्ताव पारित कर दे। जिस राज्य के लिए विधान परिषद का निर्माण करवाना है उस राज्य, वो राज्य अपने विशेष बहुमत से प्रस्ताव भेजेगा संसद के पास कि हमारे यहाँ विधान परिषद के निर्माण की आवश्यकता, आप विधान परिषद का निर्माण कीजिए, तो करेगी संसद। तो विधान पर अपने विधानसभा पहले प्रस्ताव भेजेगी विशेष बहुमत से, फिर संसद में जाएगा, फिर संसद के दोनों सदन उसे साधारण बहुमत से पारित करेंगे, राष्ट्रपति साइन करेगा, तब जाकर विधान परिषद का निर्माण होगा। और वापस हटाने की प्रक्रिया यही रहेगी, है ना। वापस हटाने के लिए विधान विधानसभा कहती है इसे हटाना चाहते हैं हम, तो वापस संसद में जाएगा, संसद अपने साधारण बहुमत से पारित करेगी और वापस इसका हटा भी सकते हैं विधान परिषद को। तो निर्माण और समापन कौन करती है? संसद, लेकिन विशेष साधारण बहुमत से करती है। संसद तो साधारण बहुमत, कैसे याद करना? संसद तो कहाँ गया? संसद साधारण बहुमत से और विधानसभा विशेष बहुमत से। रिपीट करते हैं पूरा। राज्य की व्यवस्थापिका या विधायिका, राज्य की व्यवस्थापिका या विधायिका। विधानमंडल अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ विधानमंडल की संरचना। कौन कौन होते हैं विधानमंडल में? विधानमंडल, मंडल यानी क्या होता है? समूह। कैसे याद करना? समूह, मंडल, समूह यानी दो चीजें आएंगी इसमें, विधानसभा प्लस विधान परिषद प्लस राज्यपाल। विधानसभा अट्ठाईस राज्यों तीन केंद्र शासित प्रदेशों में, तीन केंद्र शासित प्रदेश कौन से? दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर। विधान परिषद है छह राज्यों में, कुंभा प्लस तेलंगाना, कुंभा प्लस तेलंगाना, कुंभा प्लस तेलंगाना। कैसे? कर्नाटक पचहत्तर सीटें, यू से यूपी सौ सीटें, एम से महाराष्ट्र अठहत्तर सीटें, बी से बिहार पचहत्तर सीटें, एस से आंध्र प्रदेश पचास सीटें और तेलंगाना में चालीस सीटें। सर्वाधिक किसमें? यूपी में, चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो चाहे विधानसभा विधान परिषद, सर्वाधिक सीटें यूपी में आएगी हमेशा, ठीक है। जनसंख्या वाला राज्य सर्वाधिक जनसंख्या वाला, ठीक है। और राज्यपाल विधानसभा विधान परिषद से मिलकर बनती है विधानमंडल, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर विधान परिषद का निर्माण एवं अंत। विधान परिषद ऐसा सदन है जिसका निर्माण हो भी सकता है, इसे समाप्त भी कर सकते हैं, लेकिन भंग नहीं कर सकते। ओके, विधान परिषद का निर्माण और समापन कौन करता है? तो संसद। कौन करता है? संसद करता है। और संसदीय कार्य अपने साधारण बहुमत से करेगी, अर्थात इसे संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा, संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा।
कब करेगी संसद? अपने मन से करेगी? नहीं, जब संबंधित राज्य की विधानसभा अपने विशेष बहुमत से ऐसा प्रस्ताव संसद के पास भेज दे कि हमें विधान परिषद की आवश्यकता है। ठीक है, राजस्थान में अगर विधानसभा की विधान परिषद बनेगी, राज्य राजस्थान में विधान परिषद के निर्माण के लिए समिति बैठ चुकी है, क्योंकि प्रस्ताव भेज चुका है राज्य राजस्थान। और राजस्थान में कितनी सीटें बनेंगी अगर आपसे प्रश्न पूछ ले तो छियासठ सीटें बनेंगी। वर्तमान में भी है नहीं, क्योंकि विधानसभा ने कब का भेज चुका लेकिन वो प्रस्ताव भी पेंडिंग पड़ा हुआ है ना। तो अगर भविष्य में अगर राजस्थान में विधान परिषद का निर्माण होता है तो कितनी सीटें होंगी? छियासठ। कितनी होंगी? छियासठ। अधिकतम न्यूनतम कितनी होती है आगे हम बात करेंगे। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं। अनुच्छेद 170, अनुच्छेद 170 विधानसभा की संरचना। अनुच्छेद 170 में क्या है? विधानसभा की संरचना। संरचना मतलब कितनी सदस्य संख्या होती है बात करेंगे तो सदस्य संख्या विधानसभा के अंदर, किसके अंदर? विधानसभा के अंदर सदस्य संख्या अधिकतम और न्यूनतम, अधिकतम और न्यूनतम कौन कौन सी ध्यान रखिए। अधिकतम तो हो सकती है इसमें 500। किसी भी राज्य की विधानसभा में अधिकतम सीटें कितनी हो सकती हैं? 500। प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे कि विधानसभा में अधिकतम सीटें कितनी हो सकती है? 500। कितनी? 500। न्यूनतम हो सकती है 60। न्यूनतम कितनी हो सकती है? 60। तो विधानसभा में अधिकतम सीटें 500, न्यूनतम 60, अधिकतम 500, न्यूनतम 60, अधिकतम 500, न्यूनतम 60 किसमें? विधानसभा के अंदर सीटें। ठीक है, जैसे बात करें महत्वपूर्ण यूपी, यूपी आ जाएगा तो लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद सर्वाधिक सीटें किसमें? यूपी में। क्यों? यूपी में सर्वाधिक जनसंख्या है। ठीक है, तो यूपी, यूपी में सर्वाधिक सीटें हैं विधानसभा की कितनी? 403। यूपी में विधानसभा की कितनी सीटें हैं? 403। पश्चिम बंगाल में है दो सौ चौरानवे, पश्चिम बंगाल में है दो सौ चौरानवे, महाराष्ट्र के अंदर है दो सौ अट्ठासी, महाराष्ट्र के अंदर विधानसभा की सीटें हैं दो सौ अट्ठासी और राजस्थान के अंदर कितनी है? 200। राजस्थान के अंदर कितनी है? 200। ठीक है, अब मैंने कहा न्यूनतम विधानसभा की सीटें कितनी हो सकती है? 60। लेकिन इसके अपवाद भी है कुछ। अपवाद कौन कौन से? गोवा और मिजोरम में सीटें हैं 40। विधानसभा की गोवा और मिजोरम में सीटें कितनी है? 40। सिक्किम के अंदर है 32, सिक्किम के अंदर कितनी है? 32। और पुडुचेरी के अंदर कितनी है? 30। पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश है तो पुडुचेरी के अंदर है 30, पुडुचेरी के अंदर कितनी है? 30। ठीक है, देखिए रिपीट करते हैं वापस। अनुच्छेद 170 विधानसभा की संरचना, सदस्य संख्या अधिकतम हो सकती है 500, न्यूनतम 60। अधिकतम जैसे अपवाद, अधिकतम बात करें कौन कौन से राज्यों में, यूपी के अंदर है सीटें 403 विधानसभा के अंदर, पश्चिम बंगाल दो सौ चौरानवे, महाराष्ट्र दो सौ अट्ठासी और राजस्थान 200। यूपी 403, पश्चिम बंगाल दो सौ चौरानवे, महाराष्ट्र दो सौ अट्ठासी और राजस्थान में 200। ठीक है, न्यूनतम 60 है। इसके अपवाद है कुछ, देखिए गोवा मिजोरम में है 40, सिक्किम में है 32 और पुडुचेरी के अंदर है 30 सीटें। ठीक है, अब देखिए विधानसभा में सीटों का आवंटन। अगर आपसे प्रश्न पूछ ले कि विधानसभा में सीटों का आवंटन किस आधार पर किया गया, तो जनसंख्या के आधार पर। किस आधार पर? जनसंख्या के आधार पर। तो बयालीसवें संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 2001 तक विधानसभा में सदस्यों की संख्या का आधार उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या को रखा गया। जब बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, बयालीसवां संविधान संशोधन, उसके अनुसार 2001 तक, यानी 2001 तक ये हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर, तो उस, उस समय कहा गया कि 2001 तक विधानसभा में सीटों की सदस्यों की संख्या का आधार होगा उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना, यानी उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या का आधार रखा गया कि उन्नीस सौ इकहत्तर के आधार पर, जनसंख्या के आधार पर 2001 तक सीटों का आवंटन किया जाएगा विधानसभा के अंदर। कौन से विधान संशोधन द्वारा? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। आया कुछ समझ में? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 2001 तक विधानसभा में सदस्यों की संख्या का आधार उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना को रखा गया, उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या को रखा गया, ठीक है। फिर वापस संविधान संशोधन हुआ चौरासीवा, कौन सा चौरासीवा? बयालीस का गुना करो तो चौरासीवा, बयालीस दो से गुणा करो चौरासी, ठीक है। तो चौरासीवें संविधान संशोधन 2002 में किया गया था, है ना, द्वारा 2026 तक, कब तक? 2026 तक विधानसभा में सदस्यों की संख्या का आधार उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या को रखा गया। फिर हुआ बयालीसवें द्वारा 2001 तक रखा गया, है ना। फिर ये 2002 में और हुआ चौरासीवा, 2001 में हुआ था, 2002 में, 2001 दो में हुआ था चौरासीवा संविधान संशोधन और हुआ। तो चौरासीवें संविधान संशोधन द्वारा 2026 तक, कब तक? 2026 तक, अभी 2022 चल रहा है, तो 2026 तक विधानसभा में सदस्यों की संख्या का आधार उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या रखा गया। पहले उन्नीस सौ इकहत्तर जनसंख्या 2001 तक थी, कौन से संविधान संशोधन द्वारा? बयालीसवें संविधान संशोधन, बयालीस से दुगना चौरासी, चौरासीवें संविधान संशोधन द्वारा जनगणना का आधार उन्नीस सौ इकहत्तर जनगणना को 2026 तक रखा गया। कब तक? 2026 तक। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है, इंपॉर्टेंट सत्तासीवां संविधान संशोधन 87 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, इंग्लिश बोले तो सत्तासीवें संविधान संशोधन द्वारा निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन 2001 की जनगणना के अनुसार किया जाएगा। सत्तासीवें संविधान संशोधन द्वारा निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन, आपसे पूछे परिसीमन किस आधार पर किया गया, तो सत्तासीवें संविधान संशोधन द्वारा निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन 2001 की जनगणना के अनुसार किया जाएगा। निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन किस आधार पर किया जाता है? 2001 की जनगणना के आधार पर किया जाता है सत्तासीवें संविधान संशोधन द्वारा। मेरे हिसाब से कुछ आया होगा समझ में, ठीक है। चुनाव या निर्वाचन कैसा होता है विधानसभा का? तो वोट हम खुद देने जाते हैं, नहीं प्रत्यक्ष चुनाव होता है। कैसा होता है? प्रत्यक्ष चुनाव होता है, ठीक है। रिपीट करते हैं वापस अनुच्छेद 170, विधानसभा की संरचना, सदस्य संख्या अधिकतम न्यूनतम, अधिकतम कितनी है? 500, न्यूनतम है 60। यूपी में है दो चार सौ तीन सीटें विधानसभा में, पश्चिम बंगाल में दो सौ चौरानवे, महाराष्ट्र में दो सौ अट्ठासी, राजस्थान में 200, ठीक है। न्यूनतम 60 है, लेकिन इसके कुछ अपवाद हैं। गोवा मिजोरम में है 40, सिक्किम में 32 और पुडुचेरी के अंदर 30 सीटें हैं, ठीक है। विधानसभा में सीटों का आवंटन किस आधार पर किया गया? सबसे पहले बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, उसके अनुसार 2001 तक विधानसभा में सदस्यों की संख्या का आधार उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या को रखा गया 2001 तक बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, ठीक है। फिर किया गया दुगना, बयालीस से दुगना करो चौरासी, चौरासीवें संविधान संशोधन द्वारा 2026 तक विधानसभा में सदस्यों की संख्या का आधार उन्नीस सौ इकहत्तर जनसंख्या को रखा गया। क्लियर है। फिर हुआ सत्तासीवें संविधान संशोधन, सत्तासीवा एटी सेवन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, सत्तासीवें संविधान संशोधन द्वारा निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन 2001 की जनगणना के अनुसार किया जाएगा। कौन से संविधान संशोधन? सत्तासीवां संविधान संशोधन द्वारा निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन दो हज़ार एक की, दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार किया जाएगा। और चुनावी निर्वाचन कैसा होगा? प्रत्यक्ष, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर, अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर, वन सेवेंटी वन, अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर विधानसभा परिषद की संरचना, एक सौ में विधानसभा की संरचना, इसमें विधान परिषद की संरचना, विधान परिषद की संरचना की सदस्य संख्या क्या होगी? तो न्यूनतम अधिकतम, न्यूनतम तो कितनी होगी? चालीस। विधान परिषद की न्यूनतम सदस्य संख्या, न्यूनतम सीटें कितनी होगी? चालीस। और अधिकतम संबंधित राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य संख्या का एक बटा तीन भाग। अब देखिए ध्यान से क्या कह रहा हूं मैं, विधान परिषद की संरचना अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर, सदस्य संख्या न्यूनतम तो होगी चालीस, यहाँ पे विधानसभा में न्यूनतम थी साठ, यहाँ पे विधान परिषद में बात करें, विधान परिषद, विधान परिषद में होगी चालीस, ठीक है। और अधिकतम कितनी होगी? जिस राज्य की कुल विधानसभा सीटें उसका एक बटा तीन हो सकती है। तो राजस्थान में कितनी सीटें? दो सौ है, इसका एक बटा तीन करो तो कितना आएगा? छियासठ आएगा। तो राजस्थान में अगर विधान परिषद का निर्माण होगा, क्योंकि प्रस्ताव भेजा जा चुका है, होगा तो कितनी सीटें होंगी? छियासठ, क्योंकि अधिकतम एक बटा तीन ही हो सकती है। आया कुछ समझ में? ठीक है, तो स्क्रीनशॉट लिए, आगे एक सौ इकहत्तर के बारे में विस्तार से हम बात करते हैं। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर, अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर सदस्यों का चुनाव या निर्वाचन, बात चल रही थी इसमें। तो सदस्य विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव या निर्वाचन कैसा होता है? तो एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से होता है, लेकिन होता है खुला मतदान, यानी बता सकते हैं किससे वोट दे रहे हैं हम पर, है ना। तो खुला मतदान होता है लेकिन अप्रत्यक्ष होता है, जनता निर्वाचन नहीं करती। विधानसभा के सदस्य द्वारा जो जो मनोनीत होते हैं, कहाँ से निर्वाचित होते हैं भी मैं बताऊंगा, लेकिन अपन वोट नहीं देते इसमें, तो अप्रत्यक्ष होता है, ठीक है। तो एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा अप्रत्यक्ष होता है, लेकिन खुला मतदान हो होता है, यानी बता सकते हैं किसको वोट दिया जा रहा है, ठीक है। इनका निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा होता है जिसमें निम्न सदस्य होते हैं। अब विधान परिषद में निर्वाचक मंडल होता है एक, उसमें से निम्न सदस्य कौन कौन से होते हैं, कितने भाग से मनोनीत होते हैं, कितने भाग निर्वाचित होते हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो विधान परिषद का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा होता है जिसमें निम्न सदस्य होते हैं। देखिए एक बटा तीन सदस्य, यानी विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का एक बटा तीन सदस्य विधानसभा सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं। एक बटा तीन सदस्य विधानसभा के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं, ठीक है। फिर एक बटा तीन सदस्य स्थानीय स्वशासन यानी नगरीय निकाय व जिला परिषद के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं। एक बटा तीन सदस्य स्थानीय स्वशासन यानी नगरीय निकाय व जिला परिषद के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं। एक बटा बारह सदस्य उन लोगों के समूह से जाते हैं जो तीन वर्ष पूर्व स्नातक कर चुके हैं, यानी तीन वर्ष पूर्व पूर्व जिनके ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुकी है, ग्रेजुएशन कर चुके हैं, स्नातक कर चुके हैं, बीए बीएससी वगैरह कर चुके हैं, ठीक है। तो एक बटा बारह सदस्य उन लोगों के समूह से जाते हैं जो तीन वर्ष पूर्व यानी ग्रेजुएशन किए हुए उन्हें तीन साल कंप्लीट होने चाहिए, ठीक है। तो तीन वर्ष पूर्व स्नातक कर चुके हैं, ठीक है। एक बटा बारह सदस्य उन शिक्षकों के समूह से जाते हैं, एक बटा बारह सदस्य उन शिक्षकों के समूह से जाते हैं जो लगातार तीन वर्ष से यानी तीन वर्ष से अधिक माध्यमिक, उच्च माध्यमिक या इससे ऊपर शिक्षण करवाते हैं यानी पढ़ाते हैं। एक बटा बारह सदस्य उन शिक्षकों के समूह से जाते हैं, टीचरों का समूह होता है उसमें जाते हैं जो लगातार तीन वर्ष यानी तीन वर्ष से अधिक उनको होने चाहिए, कहाँ पे, माध्यमिक या उच्च माध्यमिक या इससे ऊपर यानी कॉलेज में शिक्षण करवाते हैं। वो तीन साल उन्हें पढ़ाते हुए होने चाहिए माध्यमिक, उच्च माध्यमिक या कॉलेज के अंदर इससे ऊपर, ठीक है। एक बटा छह सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। बताया था पहले मैंने राज्यपाल वाले चैप्टर में कि एक बटा छह सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। एक बटा छह सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं किन आधारों पर? पांच आधारों पर। कितने आधार? पांच आधार, कला, विज्ञान, साहित्य, समाज सेवा, सहकारिता, ठीक है। तो कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा, सहकारिता, कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा और सहकारिता आधार पर राज्यपाल विधान परिषद के एक बटा छह सदस्य मनोनीत करता है।
ठीक है, तो टोटल अगर हम जोड़ें तो विधान परिषद के पांच बटा छह सदस्य तो निर्वाचित होते हैं। कितने सदस्य? पांच बटा छह सदस्य तो निर्वाचित होते हैं और एक बटा छह सदस्य मनोनीत होते हैं। एक बटा छह सदस्य मनोनीत किए राज्यपाल ने, बाकी इनको जोड़ेंगे पांच बटा छह आएंगे। तो विधान परिषद के पांच बटा छह सदस्य तो निर्वाचित होते हैं और एक बटा छह सदस्य मनोनीत होते हैं। ठीक है, अब निर्वाचन मंडल की संरचना पर कानून कौन बनाता, विधि कौन बनाता कि इतने सदस्य निर्वाचित यहां से हो गए, इतने राज्यपाल मनोनीत करेगा, बनाता कौन है? तो संसद बनाती। कौन बनाती? संसद। यानी निर्वाचक मंडल पर कानून या विधि बनाने का अधिकार किसके पास है? तो संसद के पास है। ओके, तो विशेष लगाया आपको लिखना, निर्वाचक निर्वाचन मंडल की संरचना पर विधि यानी कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? तो संसद के पास है। संसद यानी लोकसभा, राज्यसभा प्लस राष्ट्रपति। ठीक है, तो निर्वाचन मंडल की संरचना पर विधि बनाने का अधिकार किसके पास है? संसद को प्राप्त है। किसको प्राप्त है? संसद को प्राप्त है। रिपीट करते हैं पूरा अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर विधान परिषद की संरचना पढ़ रहे थे अपन। सदस्यों का चुनाव या निर्वाचन एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा अप्रत्यक्ष होता है, यानी खुला मतदान होता है। ठीक है, इनका निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा होता है जिसमें निम्न सदस्य होते हैं। एक बटा तीन सदस्य विधानसभा सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं। एक बटा तीन सदस्य स्थानीय स्वशासन यानी नगरीय निकाय व जिला परिषद के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं। एक बटा बारह सदस्य उन लोगों के समूह से जाते हैं जो तीन वर्ष पूर्व स्नातक कर चुके हैं, तीन वर्ष पूर्व जिनकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुकी हो। ठीक है, एक बटा बारह सदस्य उन शिक्षकों के समूह से जाते हैं जो लगातार तीन वर्षों से अधिक माध्यमिक, उच्च माध्यमिक या इससे ऊपर शिक्षण करवाते हो। ठीक है, एक बटा छह सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। पांच आधार हैं: कला, विज्ञान, साहित्य, समाज सेवा, सहकारिता। कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा, सहकारिता, मेरी तरह आपको याद होना चाहिए। ठीक है, फिर विधान परिषद के पांच बटा छह सदस्य निर्वाचित होते हैं और एक बटा छह सदस्य मनोनीत होते हैं। मनोनीत कौन करता है? राज्यपाल करता है। ठीक है, अब विशेष लिखना, निर्वाचन मंडल की संरचना पर विधि यानी कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? संसद के पास। किसके पास है? संसद के पास है। ठीक है, अनुच्छेद एक सौ बहत्तर तिहत्तर रिलेटेड ही है। एक सौ बहत्तर में तो विधानमंडल के दोनों सदनों की अवधि यानी कार्यकाल कितना रहेगा वो है अनुच्छेद एक सौ बहत्तर में। और एक सौ तिहत्तर में है योग्यता, कि योग्यता क्या होनी चाहिए, तो पागल दिवालिया नहीं होनी चाहिए, सब आप जानते हो। मेन तो उम्र है, उम्र। देखिए विधानसभा निम्न सदन है, विधान परिषद उच्च सदन है। कैसे याद करना, एक तो विधानसभा है और एक विधान परिषद है। याद करने का तरीका बता रहा हूँ। एक होता है इसमें राज्यपाल, विधानमंडल में आ जाते हैं सभी राज्यपाल। ठीक है, तो इसमें तो होगी उम्र पच्चीस, इसमें तीस और इसमें पैंतीस न्यूनतम उम्र। राज्य विधानसभा के अंदर न्यूनतम उम्र पच्चीस, विधान परिषद के अंदर न्यूनतम उम्र तीस और राज्यपाल की उम्र है पैंतीस। यही प्रकार चलेगा अपने लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति में। लोकसभा की न्यूनतम उम्र चाहिए आयु योग्यता लोकसभा सदस्य बनने के लिए पच्चीस वर्ष, राज्यसभा सदस्य के लिए भी तीस वर्ष और राज्यपाल के लिए सॉरी राष्ट्रपति राज्यपाल के लिए पैंतीस वर्ष, सेम क्रम चलेगा। ठीक है, तो पच्चीस तीस पैंतीस से क्रम रहता है इसमें, तो आगे हम बात करेंगे इनके बारे में। ठीक है, तो अनुच्छेद एक सौ बहत्तर तिहत्तर क्या है, एक सौ बहत्तर में तो विधानमंडल के दोनों सदनों की अवधि है, कार्यकाल कितना रहेगा है ना, बता देंगे। और एक सौ तिहत्तर में योग्यता, तो दोनों अपन कंपेरिजन में भी पढ़ेंगे, स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं।
तो विधान परिषद और विधानसभा को हम तुलनात्मक रूप में पढ़ेंगे। तो देखिए विधान परिषद विधानसभा, विधान परिषद क्या है? एक स्थायी सदन है। विधान परिषद कैसा है? स्थायी सदन है, ठीक है, इसे भंग नहीं कर सकते, ठीक है। जबकि विधानसभा एक अस्थायी सदन है, विधानसभा एक अस्थायी सदन है, ठीक है। तो विधान परिषद एक स्थायी सदन है, विधानसभा एक अस्थायी सदन है। विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष होता है, ध्यान रखना। विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष होता है, अर्थात एक बटा तीन सदस्य यानी एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष बाद पद मुक्त हो जाते हैं, रिटायर हो जाते हैं। तो सदस्यों का कार्यकाल होता है छह वर्ष, ना कि विधान परिषद का कार्यकाल। विधान परिषद का कार्यकाल नहीं होता, ध्यान रखना, है ना। विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल होता है छह वर्ष, यानी एक बटा तीन सदस्य प्रति दो वर्ष बाद पद मुक्त हो जाते हैं। जबकि विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है पांच वर्ष। हम अपन एमएलए चुनते हैं, MLA member of legislative assembly MLA, तो एमएलए यानी सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? पांच वर्ष होता है। लेकिन इसे पांच वर्ष पूर्व भी राज्यपाल सीएम के परामर्श पर भंग कर सकता है, यानी विधानसभा को राज्यपाल मुख्यमंत्री के परामर्श पर भंग कर सकता है, ठीक है, जबकि इसे भंग नहीं कर सकते, इसलिए स्थायी सदन है, ये अस्थायी सदन है, ठीक है। तो विधान परिषद विधानसभा रिपीट करते हैं वापिस। विधान परिषद एक स्थायी सदन है, विधानसभा एक अस्थायी सदन है। विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष होता है, जबकि विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल पांच वर्ष होता है। विधान परिषद के एक तिहाई सदस्य यानी एक बटा तीन सदस्य प्रति दो वर्ष बाद पद मुक्त हो जाते हैं, जबकि विधानसभा इसे विधानसभा इसे पांच वर्ष पूर्व भी राज्यपाल मुख्यमंत्री परामर्श पर भंग कर सकता है, ठीक है। विशेष लगाई लिखना, आपातकाल के दौरान इमरजेंसी जब लगती है, राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन है ना, तो आपातकाल के दौरान विधानसभा का कार्यकाल एक वर्ष बढ़ा सकते हैं। आपातकाल के दौरान विधानसभा कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा सकते हैं। कार्यकाल बढ़ा नहीं सकते किसके पास है? तो संसद में निहित है। किसमें निहित है? संसद में निहित है। आपातकाल के दौरान विधानसभा कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा सकते हैं, और कौन बढ़ा सकता है? अधिकार किसके पास है? तो संसद में निहित है, ये संसद के पास है, ठीक है। संसद इसका कार्यकाल एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ा सकते हैं, एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया, फिर वापस संसद प्रक्रिया करेगी, चुनाव करेगी, बहुमत निकालेगी, वापस कार्यकाल बढ़ा सकती है। लेकिन एक बार में केवल एक वर्ष के लिए ही विधानसभा कार्यकाल बढ़ा सकती है, ठीक है। और यदि आपातकाल समाप्त हो जाए, आपातकाल समाप्त हो जाए तो एक वर्ष का मामला छह महीने तक ही रहेगा, छह महीने तक ही वो विधानसभा कार्यकाल बढ़ा रहेगा, ठीक है, छह महीने ज्यादा नहीं रहेगा आपातकाल समाप्त होने पर, ठीक है। योग्यता क्या योग्यता होनी चाहिए इनके सदस्यों की? तो भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है। और विधानसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम उम्र पच्चीस वर्ष, विधान परिषद के लिए तीस वर्ष, विधानसभा पच्चीस, विधान परिषद तीस वर्ष। और योग्यता क्या? वह संसद या विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधि के तहत अयोग्य नहीं होना चाहिए। वह संसद या विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधि यानी कोई कानून संसद या विधानमंडल बनाए तो उसके तहत वो अयोग्य नहीं होना चाहिए। जैसे वह किसी लाभ के पद पर नहीं हो, लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए, पागल दिवालिया नहीं होना चाहिए। और भ्रष्टाचारी न हो, भ्रष्टाचार से आरोप से मुक्त होना चाहिए, ठीक है।
और अनुच्छेद एक सौ अट्ठासी क्या? शपथ। शपथ कौन दिलाता है इन्हें? तो राज्यपाल दिलाता है। विधान परिषद और विधानसभा के सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल दिलाता है। अगर राज्यपाल अनुपस्थित है तो राज्यपाल द्वारा नामित कोई व्यक्ति दिला सकता है। राज्यपाल या राज्यपाल द्वारा नामित कोई व्यक्ति दिला सकता है। रिपीट करते हैं, विधान परिषद विधानसभा, विधान परिषद एक स्थायी सदन है, विधानसभा एक अस्थायी सदन है। विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष होता है क्योंकि एक बटा तीन सदस्य प्रति दो वर्ष बाद पदमुक्त हो जाते हैं, जबकि विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल पांच वर्ष होता है, लेकिन इसे पांच वर्ष पूर्व भी राज्यपाल मुख्यमंत्री परामर्श पर भंग कर सकता है। विशेष लगा लिखना, आपातकाल के दौरान विधानसभा कार्यकाल एक वर्ष बढ़ा सकते हैं और कौन बढ़ा सकता है? ये शक्ति किसमें निहित है? तो संसद में निहित है। संसद इसका कार्यकाल एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ा सकती है। यदि आपातकाल समाप्त हो जाए तो एक वर्ष का मामला छह महीने तक ही रहेगा। योग्यता, भारत का नागरिक हो, विधानसभा के लिए न्यूनतम उम्र 25 वर्ष और विधान परिषद के लिए 30 वर्ष और राज्यपाल के लिए 35 वर्ष। ठीक है, वह संसद या विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधि के तहत अयोग्य नहीं होना चाहिए, जैसे वह किसी लाभ के पद पर न हो, पागल दिवालिया न हो और भ्रष्टाचारी न हो। अनुच्छेद एक सौ अट्ठासी शपथ। शपथ कौन दिलाता है इन्हें? विधान परिषद विधानसभा के सदस्यों को, तो राज्यपाल दिलाता है और राज्यपाल अनुपस्थित हो तो राज्यपाल द्वारा नामित कोई व्यक्ति दिलाता है। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद एक सौ नेवासी, गणपूर्ति या कोरम। गणपूर्ति या कोरम अनुच्छेद एक सौ नेवासी। गणपूर्ति विधानसभा में गणपूर्ति या कोरम कितना होता है? देखिए, कुल सदस्य संख्या का एक बटा दसवां भाग, कुल सदस्य संख्या का एक बटा दसवां भाग या दस सदस्य जो भी अधिक हो, कुल सदस्य संख्या का एक बटा दसवां भाग या दस सदस्य जो भी क्या हो अधिक हो, दोनों में से जो अधिक रहेगा वही इसका गणपूर्ति या कोरम रहेगा। यानी सदन के अध्यक्ष सहित, इसमें सदन का अध्यक्ष यानी विधानसभा का अध्यक्ष या विधान परिषद का सभापति दोनों इसमें शामिल रहेंगे ना। तो विधानसभा में अध्यक्ष की बात करें, विधानसभा अध्यक्ष सहित होगा गणपूर्ति या कोरम। तो अनुच्छेद एक सौ नेवासी गणपूर्ति या कोरम कुल सदस्य संख्या का एक बटा दसवां भाग या दस सदस्य जो भी अधिक हो, सदन के अध्यक्ष भी इसमें शामिल होगा, सदन के अध्यक्ष सहित विधानसभा में। ठीक है, अनुच्छेद एक सौ चौरानवे विधानमंडल के सदस्यों को का विशेषाधिकार। विधानमंडल के सदस्यों का विशेषाधिकार है, विधानमंडल के सदस्यों को जो विशेषाधिकार होते हैं वो इसमें उल्लेख है अनुच्छेद एक सौ चौरानवे। परीक्षा में ऐसे पूछा नहीं गया, लेकिन बाई चांस आपसे पूछ ले तो मैं लिखा देता हूँ, इंपॉर्टेंट। ठीक है, अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे विधानमंडल के सदस्यों की निर्योग्यता। विधानमंडल के सदस्यों की निर्योग्यता, अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे विधानमंडल के सदस्यों की निर्योग्यता। और अनुच्छेद एक सौ बानवे विधानमंडल के सदस्यों के की निर्योग्यता का विनिश्चय, यानी विधानमंडल के सदस्यों की निर्योग्यता का विनिश्चय कौन करेगा कि निर्योग्य है या नहीं है, तो अनुच्छेद एक सौ बानवे। रिपीट करते हैं, अनुच्छेद एक सौ नवासी गणपूर्ति या कोरम कुल सदस्य संख्या का एक बटा दसवां भाग या दस सदस्य जो भी अधिक हो सदन के अध्यक्ष सहित। ठीक है, एक सौ चौरानवे विधानमंडल के सदस्यों का विशेषाधिकार, अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे विधानमंडल के सदस्यों की निर्योग्यता और अनुच्छेद एक सौ बानवे विधानमंडल के सदस्यों को की निर्योग्यता का भी निश्चय कौन करेगा। ठीक है, तो ये विधानमंडल मैंने पढ़ा दिया। अब विधायी प्रक्रिया पढ़ेंगे और फिर राजस्थान के संदर्भ में विधानमंडल के विधानसभा के बारे में हम विशेष रूप में बात करेंगे। राजस्थान विधानसभा पंद्रह विधानसभा अब तक गठित हो चुकी है, कौन सा अध्यक्ष कब रहा, कब बनी, क्या बनी, पूरी हम बात करेंगे अगले वीडियो में। ठीक है, आपको कैसा लगा आप जरूर बताना और नोट्स जरूर बनाना, नोट्स आपको बिल्कुल बनाने हैं। ठीक है, धन्यवाद।